Hello students, B A part first, paper first, भारतीय दर्शन। आज हम बात करेंगे रामानुजाचार्य के विशिष्टाद्वैत वेदांत दर्शन में बंधन एवं मोक्ष के स्वरूप पर। रामानुज संपूर्ण भारतीय आस्तिक संप्रदाय में रामानुज कर्मों को बंधन का कारण स्वीकार करते हैं। रामानुज के अनुसार कर्म बंधन के कारण आत्मा जन्म और मृत्यु के चक्र में विचरण करती है और विभिन्न दुखों को भोगती है। रामानुज के अनुसार कर्म तीन है, प्रारब्ध, संचित एवं संचयमान। प्रारब्ध कर्म का संबंध भूतकाल से माना है। वे कर्म फल जिन्होंने अपना परिणाम देना प्रारंभ कर दिया है, प्रारब्ध कहलाते हैं। इन पर मनुष्य का कोई वश नहीं होता, इसका परिणाम अवश्य भुगतना होता है। संचित कर्म जो एकत्रित हो चुके हैं और अभी जिनका फल मिलना प्रारंभ नहीं हुआ है, संचयमान कर्म, इन्हें क्रियमाण भी कहते हैं। वर्तमान में जिनका संग्रह हो रहा है और भविष्य में हमें जिनका फल भुगतना होगा वह इस वर्ग में आते हैं। रामानुज के अनुसार मोक्ष या मुक्ति का साधन केवल ज्ञान नहीं है, बल्कि ज्ञान और कर्म समुच्चय है। ज्ञान और कर्म से भक्ति का उदय होता है, जिससे कि मोक्ष की प्राप्ति होती है। और रामानुज के अनुसार भक्ति को मोक्ष प्राप्ति का प्रमुख साधन माना है। रामानुज गीता के समान नवधा भक्ति को स्वीकार करते हैं, जिसमें अनुनय, विनय, भजन, कीर्तन, नृत्य, पूजा आदि सभी को सम्मिलित किया जाता है। भक्ति में रामानुज प्रपत्ति की अवस्था को श्रेष्ठ मानते हैं। प्रपत्ति पूर्ण शरणागत की अवस्था है, जिसमें भक्त अपना सर्वस्व ईश्वर के चरणों में समर्पित कर देता है। भक्ति की अवस्था में भक्त ऐसा अनुभव करता है मानो वह ईश्वर के लोक में है।
ईश्वर के जैसा है, ईश्वर के समीप है तथा ईश्वर से संबंधित है। रामानुज के अनुसार जीवन मुक्ति संभव नहीं है, केवल विदेह मुक्ति ही संभव है। प्रारब्ध के नष्ट होने पर स्वतः ही शरीर का पात हो जाता है तथा जीव या आत्मा जन्म और मृत्यु के चक्र से मुक्त होकर ईश्वर सदृश वैकुंठ में निवास करती है। रामानुज सादृश्यता की अवस्था को मानते हैं, जिसे अपृथक संबंध के रूप में भेदाभेद रूप भी कहा जा सकता है। रामानुज ने मोक्ष के विभिन्न सोपान बताए हैं। सालोक्य मुक्ति, जब आत्मा ब्रह्मलोक में पहुँच जाती है तब उसके पुनरागमन का भय समाप्त हो जाता है तो वह मुक्ति सालोक्य मुक्ति कहलाती है। साष्टी मुक्ति, आत्मा द्वारा ब्रह्म के ऐश्वर्य का उपभोग करना साष्टी मुक्ति है। सामीप्य मुक्ति, धीरे धीरे आत्मा ब्रह्म के समीप जाती है, ये सामीप्य मुक्ति है। सारूप्य ब्रह्म, आत्मा जो है वह ब्रह्म के समान बन जाती है। और सायुज्य मुक्ति, ब्रह्म के शरीर में प्रविष्ट होकर उससे ऐक्य स्थापित करना सायुज्य मुक्ति है। इस अवस्था में भी आत्मा रामानुज दर्शन के अनुसार अपनी व्यक्तित्वता को कायम रखती है तथा ईश्वर की भक्ति में लीन रहती है। धन्यवाद।